The V I P TV.
सच आपके सामने।
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हाजिर हैं हम क्रिकेट की कुछ नई खबरों के साथ। दोस्तों, कोलकाता में आज भारतीय टीम ने इतिहास रचा, जहां पर उन्होंने पहला पिंक बॉल टेस्ट मैच खेला और इस मैच में ईशांत शर्मा ने इतिहास रच दिया। दोस्तों, जानेंगे इस पूरी खबर को विस्तार से कि ईशांत शर्मा और भारतीय पेसरों ने कैसे इतिहास रचा है और आज पहले दिन के खेल का पूरा हाल। आप बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, अगर आप ईशांत शर्मा को एक बेहतरीन गेंदबाज मानते हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें। दोस्तों, आज के ऐतिहासिक मैच में बांग्लादेश की टीम ने टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, लेकिन उन्होंने अपने इस फैसले को सही साबित नहीं कर पाए, क्योंकि भारतीय गेंदबाजों ने गुलाबी गेंद से खूब तबाही मचाई और बांग्लादेश को संभलने ही नहीं दिया। आप समझ सकते हैं भारतीय गेंदबाजों का कहर कि बांग्लादेश सिर्फ तीन घंटों में ही ढेर हो गया। बांग्लादेश को पहला झटका 15 रनों के अंदर ही ईशांत शर्मा ने दिया, जब सलामी बल्लेबाज इमरुल कैस को एलबीडब्ल्यू कर दिया। उसके बाद बैटिंग करने आए बांग्लादेश के दो बल्लेबाज कप्तान मोमिनुल हक और मोहम्मद मिथुन को उमेश यादव ने खाता भी खोलने नहीं दिया। दोनों बल्लेबाजों को उमेश ने बोल्ड कर दिया। फिर बैटिंग करने आए बांग्लादेश के अनुभवी बल्लेबाज मुशफिकुर रहीम लगा कि कुछ रन बनाएंगे, लेकिन मोहम्मद शमी के आगे उनकी एक न चली और रहीम भी बिना खाता खोले चलते बने। उसके बाद ईशांत शर्मा ने गुलाबी गेंद से कहर बरपाना शुरू कर दिया और किसी भी बल्लेबाज को क्रीज पर वक्त बिताने का समय ही नहीं दिया और एक के बाद एक पांच बल्लेबाजों को ड्रेसिंग रूम वापस भेज दिया और पहले ही मैच में गुलाबी गेंद से पांच विकेट लेने वाले पहले भारतीय गेंदबाज बन गए और बांग्लादेश की पूरी टीम 30 ओवर में 106 रन बनाकर आउट हो गई। दोस्तों, इस पारी में जहां ईशांत ने पांच विकेट लिए तो वहीं उमेश यादव ने तीन और मोहम्मद शमी ने दो लिए। इस तरह टीम इंडिया के पेसरों ने ही आपस में सभी विकेट बांट लिए और स्पिनरों को कुछ करने का मौका ही नहीं दिया। बांग्लादेश की तरफ से ओपनर सादमान इस्लाम ने सबसे ज्यादा 29 रन बनाए। बांग्लादेश को 106 रन पर निपटाने के बाद बैटिंग करने उतरी टीम इंडिया की शुरुआत भी कुछ खास नहीं रही और 26 रनों पर ही मयंक अग्रवाल के रूप में भारत को पहला झटका लग गया। मयंक अग्रवाल ने मात्र 14 रन बनाए। उसके बाद बैटिंग करने आए चेतेश्वर पुजारा ने रोहित शर्मा के साथ संभल कर बैटिंग की और स्कोर को आगे बढ़ाया, लेकिन जब भारत के स्कोर तिरालीस रन था तो रोहित शर्मा ने पुजारा का साथ छोड़ दिया और 35 गेंद में 21 रन बनाकर आउट हो गए। रोहित ने अपने इस छोटी सी पारी में दो चौका और एक छक्का लगाया। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं भारत बांग्लादेश को हराए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें। धन्यवाद।